लोगसबा चुनाओं को लेकर देश भर में बीजीपी ने कमर खसली है और इसी कड़ी में बीजीपी के सीनिय नेता कैलाश विज्यवरगी अमबाला में लोगसबा कारिकरता सम्मेलन में शामिल हुए इस सम्मेलन में हजारों के संख्या में बीजीपी कारिकरताओं ने भी श लोगसबा चुनाबों को लेकर के देश भर में बीजेपी ने कमर कसली है उमीदवारों की पहली सूची जारी करने के बाद बीजेपी आला कमायन अब कारेकरताओं को जीत कम मंत्र देने में जुट गया है एसी कड़ी में बीजेपी के सीनर नेता कैलाश विजवर्गे अमबाला शहर पहुँचे जहां बीजेपी ने अमबाला लोगसबा कारेकरता सम्मेलन का आयोजन किया इस संबेलन में हजारों की संख्या पे बीजेपी कारेकरता पहुँचे वहीं इस कारेकरम में भाजपा की हरियना अध्यक्ष नायब सिंग सेनी, राज़े सबसांसित, प्रेशनलाल पवार, शिक्षा मंतरी कवरपाल गुजय, स्थानिय विधायक असीन गोयल भी मौजूद इस औरान मंच से संबोधित करते हुए कैलाश विजवर्गी ने कारेकरताओं को जीत का मंतर दिया और कहा कि आज देश हित अगर कोई पार्टी राजनीती कर रही है तो वो सिर्फ बीजेपी है जबकि अन्यवे पक्षी पार्टीयां सिर्फ कुरसी के लिए ही काम कर रही ह उन्होंने कहा कि 2014 से पहले के भारत में जब भी टीवी आउन करते थे तो सिर्फ घोटाले ही घोटाले नजर आते थे लेकिन मोदी की सरकार में एक भी घोटाला नहीं हुआ इस चुनाओं में जो संकल्प है कि 400 से ज़्यादा सीट आए उसके लिए हम लोग प्रयास करें और मुझे लगता है कि इस बार बहुत ही जबर्ज़त से रिजब आई है कैलाश विजवर ये ने कहा कि एक समय था जब चाइना हमें आँख दिगा था और पाकिस्तान से लोग आकर हमारे सैनिको का सर काट ले जाते थे लेकिन भारत सभी को मुझ तोड जवाब देता है प्यम मोदी के नेतरत्वर में आज विश्व भर में भारत का सिर उंचा है उन्होंने कहा कि पीम मोदी देश को जिम्मेदारी के साथ में आगे बढ़ा रही है और आप कारेकरताओं को जवाब देही के साथ में काम करें इस पर भी 400 से जादा सीटों का संकल भी लेकर भाजपा चल रही है राहूल गांधी की गारंटी उपर तंसकस्ते हुए उन्होंने कहा कि राहूल गांधी को कोई सीरस नहीं लेता आप उन पर कोई विश्वास भी नहीं करता साथ ही भाजपा हर्याना की सभी 10 लोगसभा सीटे जीतेगी बहराल लोगसभा चुनावों को लेकर के देश भर में बीजेपी ने कमर कसली है उमीदवारों की पहली सूची जारी करने के बाद में बीजेपी आला कमान आप कारेकरताओं को जीत कम बंत देने में जुट गया है